शराब घुटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुना होगा, दो साल से बीजेपी की सारी एजेंसीज कई रेड मार चुकी हैं, कई लोगों को गिरफ्तार कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर-फेर कहीं नहीं मिला, कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला, अगर भ्रष्टाचार वाकई हुआ है, तो इतने करोडों रुपए गए कहां, क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया, सचाई यह है कि किसी तरह का कोई भ्रष्टाचार हुआ ही नहीं, अगर होता, तो पैसा भी मिलता, ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है, किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो रहा, खुले आम गुंडागर्दी चल रही है, किसों को भी पकड़ के जेल में डाल दो, अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है, मेरी सबसे बड़ी संपत्ती, मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है, जूटे आरोप लगाके फर्जी समन भेजके, यह मुझे बदनाम करना चाहते हैं, मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते हैं, इन्होंने मुझे समन भेजे हैं, मेरे वकीलों ने मुझे बताया कि ये संबन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया मैंने बताया है कि उनके संबन कैसे गैर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानोनी है क्या मुझे एक गैर कानोनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानोनी रोप से सही समन आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा बीजेपी का मकसद जाच करना तो है इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभा चुनाव के पहले उनने मुझे समन भेजा है क्यों? इस जाच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोग सब चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया CBI ने मिरको 8 महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोग सब चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो BJP का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो और उसे गिरिफ्तार कर लो ताकि मैं लोग सब चुनाव में प्रचार न करपाऊ आज BJP ब्रचाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम ED और CBI का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के निताओं को तोड़के BJP में शामिल करवानी के काम किया जा रहा है एक नहीं, दो नहीं, कितने उधारन है जहां किसी पार्टि के निता के खिलाफ EDI, CBI के मामले चल रहे थे या उन पे गंबीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो निता BJP में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफद अफ़गर दिये जाते हैं जो इनकी पार्टि में नहीं जाता वो जेल जाता है आज मनीज सिसोधिया, संजय सिंग और विजे नायर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने ब्रिष्टाचार किया है वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजे पी में शामिल होने से इंकार कर दिया है आज हम बीजे पी का मुकाबला क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई ब्रिष्टाचार नहीं किया अगर हमने जरह सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे भरष्टाचारी नेताओं के तरह आज भी हम BJP में शामिल हो चुके तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डाल के और भरष्टाचारीयों को अपनी पार्टी में शामिल करवा के ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जनतंतर के लिए बहुत गलत है इसे रोकना होगा मैं हमेशा देश के लिए लड़ाऊं मेरा तन, मन, धन देश के लिए है मेरी एक-एक सांस देश के लिए है मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है हमें मिलके देश को बचाना है मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूं आपका साथ चाहिए